इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले भाई एंजल वुमेन्स और यहाँ पे क्वींस वुमेन यानी कि एनजी वुमेन और क्यू एन वुमेन के बीच में जो पौंडीचेरी वुमेन्स टी टेन का मैच खेला जाएगा, इसको कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट देखना, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे भाई सबके बारे में आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। कौन सी ऐसी ग्यारह प्लेयर है जो आप लोग अपनी टीम में पिक करके चलोगे, कैप्टनसी किसको करोगे, वाइस कैप्टनसी किसको करोगे। अगर आप लोग ये कंप्लीट वीडियो देखोगे आपको किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट भी यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं बचेगा। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो देखना, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं रखेंगे, आठ से दस मिनट का मैक्सिमम ये वीडियो आपको मिलने वाला है। लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा अगर आप लोग इस मैच में एक टीम कॉम्बिनेशन बना के बढ़िया विनिंग्स करना चाहते हो। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नहीं हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। आगे आने वाले सभी मैचेस की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। मैं आपके लिए टी टेन मैचेस भी कवर कर रहा हूँ भाई, टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैचेस भी मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ, ठीक है। जो भी बढ़िया मैचेज होंगे सबकी वीडियोस आपको मिलेगी, तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे, वीडियो जो लाइक टारगेट रहेगा वो केवल पाँच सौ लाइक्स का मैं रखने वाला हूँ। उम्मीद आप लोग पाँच सौ लाइक तो यहाँ पे ज़रूर करवा दोगे, आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करेगा। तो यार वीडियो को लाइक सभी भाई एक बार ज़रूर से कर देना। ये हमारा Telegram Channel है दोस्तों, अगर आप लोग टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लेना वीडियो के comment सेक्शन में, और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे लिंक दे रखा है Telegram Channel का, तो ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट होगी टॉस के बाद, फाइनल टीम में कोई चेंज करेंगे लास्ट मोमेंट वीडियो के बाद में या फिर टॉस होने के बाद में, तो आपको टेलीग्राम पर फाइनल टीम अपडेट करी जाएगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए भाई और टेलीग्राम के साथ में जरूर से आप लोग ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ से बात करते हैं देखो मैच के बारे में, तो सबसे पहले विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट के साथ में हम लोग शुरुआत करेंगे। देखो दो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगी, सबसे पहली ऑप्शन रहेगी रामास्वामी की, दूसरी ऑप्शन रहेगी एलुमलाई की। अब देखो दोनों प्लेयर्स का जो बैटिंग ऑर्डर है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे मिलेगा, मतलब आपको ये प्लेयर जो है फोर्थ या फिर फिफ्थ डाउन के बाद में बैटिंग कर दी देखेगी, मतलब चार या पांच विकेट्स गिरने के बाद ये प्लेयर्स बैटिंग करने आएगी। तो दोनों में से किसी को भी ले सकते हो भाई, चॉइस आपकी अपनी रहेगी। अब तक आपको जो पॉइंट्स देखने को मिल पा रहे हैं ना, ये पॉइंट इनके सिर्फ भाई कैचेस के पॉइंट है, मतलब बल्ले के साथ में इन्होंने रन्स नहीं करे, तो वो ध्यान में रखना। आपके ऊपर छोड़ के चलूंगा, रामास्वामी को रखो या फिर एलुमलाई को रखो, चॉइस आपकी रहेगी, ठीक है। किसी को भी रख लो, बैटिंग ऑर्डर दोनों का आपको काफ़ी ज़्यादा नीचे देखने को मिलेगा। उसके बाद बैटिंग डिपार्टमेंट के अंदर आओगे, यहाँ पे कुछ एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेगी, सबके बारे में बताऊंगा, ध्यान से सुनते हुए चलना। सबसे पहले एस गुप्ता की अगर बात करें तो ये आपको देखो लास्ट मैच में वन डाउन बैटिंग करने आई थी, वो चीज़ आपको बता दूं, अब तक की अगर फॉर्म देखोगे वो उतनी बढ़िया है नहीं, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे वाई कार्तिकेयन, ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। परफॉर्मेंस देखोगे पॉइंट्स के हिसाब से तो उतनी अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी उसके बारे में बता दूं। ये एक तो आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकती है या फिर ये वन डाउन बैटिंग करने की, क्योंकि टी टेन मैच यार बैटिंग ऑर्डर चेंज हो भी सकता है। लेकिन लास्ट मैच में क्या हुआ था, यहाँ पे कार्तिकेयन जो थी ये ओपन करने आई थी, इन्होंने एक ओवर की गेंदबाजी भी करवाई थी, प्लस इनको विकेट एक भी नहीं मिला था, ये ध्यान रखना, ठीक है। बाकी बल्ले के साथ में अगर फॉर्म देखोगे वो भी उतनी बढ़िया नहीं देखने को मिली, लेकिन गेंदबाजी कर सकती है, वो प्लस पॉइंट रहेगा। और दूसरी जो चीज़ है भाई ओपन करने वाली प्लेयर है और दस ओवर का मैच है तो ओपनर्स इंपॉर्टेंट रहेंगी, उस वजह से यहाँ से हम लोग कार्तिकेयन के साथ में जाएंगे। क्वीन वुमेन की बात करें, एस पांडे की ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगी, ये थोड़ा सा आपको नीचे बैटिंग करती दिखेगी, थर्ड या फिर फोर्थ डाउन पे ये बैटिंग करने आएंगी, ये चीज़ ध्यान में रखना, लेना चाहो ले सकते हो, बल्ले के साथ में उतनी अच्छी फॉर्म फिलहाल नहीं है। उसके बाद आर आर रूल की ऑप्शन रहेगी, इनके बारे में एक स्पेशल चीज़ आपको दिखा दूं, ये जो प्लेयर आपको मिलेगी तो बैटिंग सेक्शन में, लेकिन इन्होंने भैया लास्ट मैच में दो ओवर अपने पूरे गेंदबाजी में करवाए थे, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे था, fourth fifth down sixth down के नीचे बैटिंग करने आई थी, ठीक है, वो ध्यान रखना। बट इन्होंने दो ओवर कंप्लीट करे, वो सबसे बड़ी चीज़ थी, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वो चीज़ देख के टीम में पिक करना है कर सकते हो, आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक यहाँ पे बन के जरूर निकल सकती है। उसके बाद में राजाक की ऑप्शन है, इनके साथ में जा सकते हो। क्यों जा सकते हो, लास्ट मैच में इक्यावन रन की बहुत बढ़िया पारी खेली, प्लस ओपन करने वाली प्लेयर है, तो ये आपके लिए थोड़ा सा सेफ हो सकती है, इनके साथ में जा सकते हो। गेंदबाजी के हिसाब से अगर आपको कोई प्लेयर चाहिए तो फिर आप लोग यहाँ पे देखो रूरल को टीम में ले सकते हो, ये चॉइस आपकी रहेगी, ठीक है। उसके बाद में एल ये आपको थोड़ा सा नीचे बैटिंग करते हुए दिखेगी, तो टी टेन मैच के हिसाब से मैं इनको उतना ज़्यादा प्रेफर फिलहाल आपको नहीं करने वाला। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में आशा इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा स्टार मार लो। एस पाटिल इंपॉर्टेंट रहेगी, सरन इंपॉर्टेंट रहेगी, वी चौधरी इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन की प्लेयर टी टेन मैच में भाई बहुत ज़्यादा मायने रखेगी। कौन का बैटिंग करेगी वो भी आपको बताऊंगा, पहले आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर बता दूं, उसके बाद में हेगड़े को टीम में पिक करो और यहाँ से निगम को पिक करो। लगभग आपके सारे प्लेयर आ जाएंगे, छः प्लेयर आपको ये ऑलराउंडर डिपार्टमेंट से अपनी टीम में ज़रूर रखने हैं, ठीक है। ये मेरी बात आप लोग ध्यान में रखना। अब देखो यहाँ से ऑप्शन आपको बताऊँ, आशा जो है ओपन करने वाली प्लेयर है, दो ओवर की प्रॉपर गेंदबाजी मिलेगी, लास्ट मैच में एक विकेट भी लिया था और अब तक काफ़ी बढ़िया फॉर्म में भी है, लगातार विकेट निकाले, प्रॉपर दो ओवर की गेंदबाजी प्लस ओपनिंग करके दे रही है, तो इंपॉर्टेंट रहेगी। कैप्टनसी की भी सबसे बड़ी चॉइस है इस मैच की, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में एस पाटिल, ये भी ओपन करने वाली प्लेयर है, कैप्टनसी करते हुए आपको क्यू एन वुमेन की साइड से दिखेगी, दो ओवर की गेंदबाजी लास्ट मैच में करी, दो विकेट्स भी निकाले, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की दो टॉप की जो पिक्स है वो आपको ऊपर ही मिल जाएंगी, एस आशा और यहाँ पे एस पाटिल, ठीक है। उसके बाद में ए सरन रहेंगी, ए सरन की अगर बात करें, ये सेकंड डाउन बैटिंग करना ही थी, दो ओवर की पूरी गेंदबाजी, एक विकेट इनके नाम था, उस वजह से ये इंपॉर्टेंट है, बल्लेबाजी में भी बढ़िया परफॉर्मेंस दे सकती है। उसके बाद नाम आएगा वी चौधरी का। अब वी चौधरी की अगर बात करें, ये देखो थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेगी, वो मैं आपको बता दूं, मतलब थर्ड या फिर फोर्थ डाउन के बाद में ये बैटिंग करना है, लेकिन इन्होंने भी भैया लास्ट मैच की अगर बात करें दो ओवर कंप्लीट करे थे गेंदबाजी के अंदर, वो ध्यान रखना, तो ये इंपॉर्टेंट बनेगी, क्योंकि ऐसे प्लेयर जो अपने दो ओवर कंप्लीट कर सकते हैं वो उनको आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में हम लोग नीचे बात करें तो यहाँ से हेगड़े के ऑप्शन, अब हेगड़े का भी आपको वही रोल देखने को मिलेगा, ये भी आपको थर्ड या फिर फोर्थ डाउन के नीचे बैटिंग करती दिखेगी, मतलब तीन या चार विकेट गिरने के बाद में। इन्होंने भी दो ओवर देखोगे अपने लास्ट मैच में कंप्लीट करे, एक विकेट इनके भी नाम था। उसके बाद में निगम की ऑप्शन है, निगम आपको जस्ट यहाँ पे हेगड़े से ऊपर बैटिंग करती हुई लास्ट मैच में दिखी थी, हो सकता है इस मैच में एक बार फिर से ये सेकंड डाउन बैटिंग करने आ जाए, क्योंकि वुमेन का मैच है तो मेरे हिसाब से बैटिंग ऑर्डर में ज़्यादा चेंजेस तो नहीं देखने को मिलेंगे। इन्होंने भी दो अपने ओवर जो है कंप्लीट करे और एक विकेट इनके नाम था। अब ये वो छः प्लेयर मिलेगी जो आपको भाई टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस आपको कंप्लीट अपने दो दो ओवर की गेंदबाजी करके देने वाली है, इस वजह से ये ऑलराउंडर सेक्शन के छः की छः प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में बॉलिंग डिपार्टमेंट में आओगे, यहाँ से सबसे पहले आर मान्य को रखूँगा, कौशल को रखूँगा, दोनों अपने दो दो ओवर कंप्लीट करेगी, ये ध्यान रखना, और ऐसे प्लेयर आप लोग नहीं छोड़ सकते। बाकी इनके बारे में आपको कुछ नहीं कहूँगा, विकेट मिले ना मिले यार देखो वो एक अलग चीज़ होती है, लेकिन आपको प्लेयर के बारे में इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि कौन अपने कंप्लीट ओवर कर सकता है, ठीक है। तो ये वही दो प्लेयर मिलेंगे जो अपने पूरे यहाँ पे दो ओवर डाल के जा सकती है, ठीक है। अगर गेंदबाजी की भी बात करेंगे तो भाई अब तक देखो इनकी गेंदबाजी भी हमें ठीक ठाक थोड़ी सी देखने को जरूर मिली। उसके बाद में नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शन है नहीं, तो आप लोग इनको छोड़ के चल सकते हो। नाइन प्लेयर की आपकी टीम क्रिएट होगी। अब देखो यहाँ से शान मुगम की ऑप्शन है, लेना चाहो ले सकते हो, ये भी अपने दो ओवर कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन मैच की सिचुएशन के ऊपर चीज़ें डिपेंड करेगी। अभी यहाँ से बैटिंग सेक्शन में आओगे, मैं राजा को टीम में पिक करूंगा, या फिर आप लोग चाहो यहाँ पे देखो यहाँ पे अरुल को रख सकते हो क्योंकि बैटिंग में थोड़ा नीचे आई थी लास्ट मैच में, ठीक है, लेकिन अपने दो ओवर पूरे डाले थे, वो सबसे बड़ी चीज़ हो सकती है क्योंकि बैटिंग सेक्शन वाली प्लेयर तो भैया हो सकता है पहली गेंद पे भी आउट होकर चली जाए, लेकिन जो गेंदबाजी करेगी ना वो हो सकता है दो ओवर के अंदर भाई दो विकेट भी निकाल ले, तो वो चीज़ ध्यान में रखना। तो उस केस में क्या होगा कि मैं यहाँ पे अरुल के साथ में जाऊँगा, क्या पता भाई इस मैच में ये गेंदबाजी ना भी करे, वो भी सीन बन सकता है क्योंकि दस ओवर का ही मैच है, ठीक है। बाकी सेफली अगर आपको खेलना है तो भाई देखो यहाँ से सीधा सीधा बता दूँ, अरुल को टीम से ड्रॉप करो, राजा को टीम में पिक करो, ये आपके लिए थोड़ा सा सेफ रहेगी। फिलहाल मैं अरुल के साथ में जाऊँगा। विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट जैसा कि मैंने आपको बोला, रामास्वामी या फिर भाई एलोमलाई किसी को भी रख लो, चॉइस आपकी है, अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन चलते हैं तो रामास्वामी को हम लोग जो है टीम में पिक करेंगे। ग्यारह जो प्लेयर है वो अपने क्रिएट हो चुके हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी सीधा बता दूँ, अगर आपको सेफली खेलना है ना तो आपके लिए कैप्टनसी में आशा रहेगी और वाइस कैप्टनसी में आपके लिए यहाँ पे एस पाटिल सबसे बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। सिलेक्शन भी दिखा दूँ, इन्हीं दोनों का आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा क्योंकि टॉप की प्लेयर है, ओपन करेगी प्लस दो दो ओवर की प्रॉपर गेंदबाजी करेगी। आशा का सिलेक्शन देख लो कैप्टनसी में छियासठ परसेंट है, वाइस कैप्टनसी में पाटिल का सिलेक्शन देख लो छत्तीस परसेंट है, ठीक है। ये दो तो है अब कॉमन पिक्स, ठीक है। इनके अलावा आपके लिए एस पार्ट सॉरी ये जो हेगड़े रहेगी ये डिफरेंशियल रहेगी और उसके बाद में एक प्लेयर आपको यहाँ से और मिलेगी सरन, ठीक है। ये भी आपके लिए थोड़ा सा यूनिक हो सकती है क्योंकि ये भी भाई ऊपर बैटिंग करने की और दो ओवर अपने पूरे डाल के जाएगी, तो यूनिक अगर आपको ट्राई करना है हेगड़े को ट्राई करो, यहाँ से आप लोग यहाँ पे सरन को भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके लिए थोड़ा सा यूनिक पिक्स हो सकती है। सेफली खेलोगे अपनी ग्यारह प्लेयर की टीम आपके सामने कैप्टनसी आशा को रहेगी, वाइस कैप्टनसी पाटिल को रहेगी। कोई भी चेंज करना चाहो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। अरुल की जगह बता चुका हूँ आप लोग यहाँ से भैया राजा को अपनी टीम में जगह दे सकते हो, वो आपके लिए थोड़ा सा सेफ ऑप्शन बनेगी अगर आपको बैटिंग के हिसाब से चलना है, ठीक है। तो अभी मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम आप लोग देख पाओगे, लेकिन अगर इस टीम के अंदर बाई चांस मान लीजिए टॉस के बाद में मैं कोई भी चेंज करूंगा ना तो फाइनल टीम आपको Telegram Channel पर अपडेट करूंगा। comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, तो फटाफट से जाइए भाई और टेलीग्राम को साथ में ज्वाइन जरूर कर लेना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।